जय हिंद। तो आप सभी को प्यार भरा गुड मॉर्निंग। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज है आपको पंद्रह फरवरी। आज क्या है? पंद्रह फरवरी है। तो आज हम लोग पंद्रह फरवरी और चौदह फरवरी, ठीक है, यानी कल भी आपका क्लास नहीं हुआ था, तो दो दिन का करंट अफेयर का क्लास आज हम एक ही वीडियो में, एक ही क्लास में आज हम लोग करेंगे, ठीक है। और आपको इस क्लास का पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जाके ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए, और आपको क्लास पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, ठीक है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपको तेरह फरवरी को एक होमवर्क दिया गया था, ठीक है, वो लगाना जो है क्लास में पीडीएफ में लगाना भूल गए, तो आपको बता देते हैं क्या है प्रश्न था। प्रश्न था कि हाल ही में मून मिशन स्नाइपर जो है आपको चंद्रमा पर लैंडिंग लैंडिंग किया है, वो किसका था, कौन देश का था? तो उसका जो आंसर होगा जापान होगा, यानी जापान देश का था। कौन सा था? जापान देश का मून मिशन स्नाइपर जो चंद्रमा पर लैंडिंग किया है, ठीक है, तो उसका जो आंसर होगा आपको जापान होगा। अब देखते हैं आपको आज का फर्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए प्रश्न है कि हाल ही में विश्व यूनानी दिवस कब मनाया गया, यानी हाल ही में विश्व यूनानी दिवस जो है कितना तारीख को मनाया गया है? तो इसका जो आंसर होगा आपको ग्यारह फरवरी होगा। क्या होगा? यानी ग्यारह फरवरी को विश्व यूनानी दिवस आपको मनाया गया। और तेरह फरवरी का अगर हम बात करेंगे, तेरह फरवरी को, तो तेरह फरवरी को क्या होता है? विश्व रेडियो दिवस। ये आपको इम्पोर्टेंट प्रश्न है। विश्व रेडियो दिवस कितना तारीख को? तो आपको तेरह फरवरी, ये डेट आपको याद रखना है, ये एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, ठीक है, तो डेट आपको याद रखना है। उसके अलावा और भी अगर हम फरवरी में बात करेंगे दिवस में, तो दो फरवरी को कौन सा है? तो दो फरवरी को है विश्व आर्द्र भूमि दिवस, ठीक है, विश्व आर्द्र भूमि दिवस दो फरवरी को है। और एक फरवरी को है भारतीय तटरक्षक दिवस। और तटरक्षक दिवस कितना तारीख को स्थापना हुआ? तो एक फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को, ये डेट भी याद रखना है, उन्नीस सौ उन्नीस सौ सतहत्तर, ठीक है, उन्नीस सौ सतहत्तर को, क्योंकि ये डेट भी आपको एग्जाम में पूछ देता है, तो ये डेट भी आप याद रखेंगे। उसके अलावा अगर हम बात करें तो चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस है, ठीक है, और ग्यारह फरवरी को है आपको समर्पण दिवस याद रखना है। समर्पण दिवस कितना तारीख को? ग्यारह फरवरी को। और ग्यारह फरवरी को एक और कौन सा दिवस अभी बताया? विश्व यूनानी दिवस, ठीक है। उसके अलावा देखिए समर्पण दिवस जो है आपको पंडित दीन दीनदयाल उपाध्याय जो है ना, उनके जन्मदिन पे मनाया जाता है। उसके अलावा अगर हम बात करेंगे छः फरवरी को, तो सुरक्षित इंटरनेट दिवस, ठीक है, सुरक्षित इंटरनेट दिवस कितना तारीख को? छः फरवरी को। और सात फरवरी को है राष्ट्रीय एच I V AIDS जागरूकता दिवस, ठीक है। सात फरवरी को क्या है? तो राष्ट्रीय एच I V AIDS जागरूकता दिवस।
और एड्स दिवस पूछेगा तो एक दिसंबर बताना है, एक दिसंबर को एड्स दिवस, ठीक है। उसके अलावा दस फरवरी को, दस फरवरी को है आपको विश्व दलहन दिवस याद रखना है। दस फरवरी को कौन सा है? तो विश्व दलहन दिवस और राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस, ठीक है। और बारह को कौन सा है? तो बारह को है अंतर्राष्ट्रीय डार्विन दिवस। अंतर्राष्ट्रीय डार्विन दिवस कितना तारीख को है? तो वो जो है आपको बारह फरवरी को, ठीक है। उसमें एक और याद रख लेंगे क्या, राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस जो है आपको आठ फरवरी को, ठीक है, आठ फरवरी को। अब उसके बाद है सेकंड प्रश्न। सेकंड क्या है? सेकंड है आपको कि हाल ही में, क्या प्रश्न कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का नया अध्यक्ष जो है किसे नियुक्त किया गया है? यानी आईसीजी, यानी international court of justice, international ICJ का जो है आपको अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर होगा नवाब सलाम, नवाब सलाम, यानी इसका आंसर क्या होगा? डी होगा। और आईसीजी का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो आपको हेग में है, हेग है ना, हेग में है, ठीक है, हेग में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है, हेग में। और उपाध्यक्ष अगर हम बात करेंगे, उपाध्यक्ष तो जूलिया से बुटिंडे नाम है इनका, ठीक है, क्या नाम है देखिए आपको लिख देते हैं, जूलिया, जूलिया से बुटिंडे, ये जो है आपको आईसीजी के क्या है? तो आईसीजी का उपाध्यक्ष है, ठीक है। और अध्यक्ष कौन है? तो नवाब सलाम। तो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों याद रखना है, ठीक है, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष ये आपको याद रखना है। और दलवीर भंडारी जो है ये आपको भारत के, भारत के तरफ से वहाँ पे क्या है, मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है, जज हैं, सॉरी जज हैं, ठीक है, जज याद रखना है आपको। और सुप्रीम कोर्ट अगर हम बात करें, भारत के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो डी वाई चंद्रचूड़ याद रखना है। कौन से नंबर के हैं? तो पचासवें नंबर के हैं, पचासवें नंबर के डी वाई चंद्रचूड़ क्या हैं? तो आपको मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है। अब उसके बाद है आपको थर्ड प्रश्न। थर्ड क्या है? और देखिए ये जो नवाब सलाम जो हैं आपको कौन से देश के हैं? नवाब सलाम जो हैं ये आपको लेबनान, लेबनान देश के हैं, ठीक है। और लेबनान की राजधानी कहाँ है? तो बेरूत है। उसके अलावा अभी आपको उपाध्यक्ष बताया जूलिया से बुटिंडे, ये आपको युगांडा, कहाँ के हैं? युगांडा, ठीक है, याद रखना है कहाँ के हैं, युगांडा के हैं कौन? तो आपको उपाध्यक्ष जूलिया से बुटिंडे। और युगांडा की राजधानी कहाँ होता है? कंपाला। अब नेक्स्ट है आपको थर्ड प्रश्न। थर्ड क्या कहता है कि हाल ही में चर्चा में रहा कार टी सेल थेरेपी का संबंध किससे है? कैंसर, मधुमेह, एड्स, टाइफाइड। तो देखिए इसका जो आंसर होगा, इसका जो आंसर होगा आपको कैंसर होगा। क्या होगा? कैंसर। यानी हाल ही में चर्चा में रहा कार टी सेल थेरेपी का संबंध किससे है? तो कैंसर से है। और अभी आपको बताया विश्व कैंसर दिवस कितना तारीख को? तो चार फरवरी, चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस आपको मनाया जाता है, ठीक है।
और एड्स दिवस कितना तारीख को है? तो एक दिसंबर। और एड्स जागरूकता दिवस कितना तारीख को? तो सात फरवरी याद रखना है। सात फरवरी को क्या है? राष्ट्रीय एच I V AIDS जागरूकता दिवस। नेक्स्ट है आपको फोर। फोर क्या है? फोर क्या है? फोर है आपको कि हाल ही में, क्या है प्रश्न कि हाल ही में केरल सरकार ने के पी पी नाम्बियार पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो मुकेश अंबानी, फिर उसके बाद है गौतम अडानी, एस सोमनाथन, फिर उसके बाद है रतन टाटा। तो देखिए इसका आंसर होगा एस सोमनाथन। क्या होगा? एस सोमनाथन। और इसरो के प्रमुख कौन है? तो आपको एस सोमनाथन जी हैं, एस सोमनाथन। और इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन होता है, ठीक है, Indian Indian space research organisation. और इसका गठन 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को आपको इसरो का गठन हुआ। और प्रमुख कौन है? तो आपको एस सोमनाथन जी याद रखना है। और इन्हीं के टाइम पे चंद्रयान थ्री जो है आपको लॉन्च हुआ था। कब हुआ था? तो 14 जुलाई को, तो 14 जुलाई को। और 23 अगस्त को क्या हुआ? लैंड हुआ। 23 अगस्त को क्या हुआ? लैंड हुआ था। यानी चंद्रमा के साउथ पोल पे लैंड होने वाला पहल अथी लैंड होने वाला कौन सा है? तो आपको भारत का ही है साउथ पोल पे। इससे पहले कोई भी देश आपको नहीं हुआ है। और उसमें जो लैंड किया था ना साउथ पोल पे, उसका नाम क्या रखा गया है? तो उसका नाम जो है शिव शक्ति याद रखना है। शिव शक्ति यानी जहाँ पे जहाँ पे लैंड किया था ना लैंडर, उसका नाम क्या रखा गया है? तो शिव शक्ति, ठीक है। और लैंडर का क्या नाम था? तो लैंडर का नाम विक्रम था और रोवर का नाम क्या था? प्रज्ञान था। तो इतना बात जो है आपको याद रखना है। और कौन सा लॉन्च पैड से लॉन्च किया गया था? तो L V M three M four से, ठीक है, L V M three M four याद रखना है। नेक्स्ट है आपको फाइव। फाइव क्या है? फाइव है आपको कि हाल ही में दयानंद सरस्वती की कौन सी जयंती जो है मनाया गया? एक सौ पंचानवे, अंठानवे, दो सौ या फिर दो सौ दो। तो इसका आंसर होगा दो सौ। क्या होगा? दो सौ, दो सौ भी। यानी दयानंद सरस्वती की कौन सी जयंती मनाया गया? तो दो सौ भी मनाया गया। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो गुजरात याद रखना है, गुजरात में इनका जन्म हुआ। कब हुआ था? तो 12 फरवरी 1824 को, 12 फरवरी 1824 को इनका जन्म हुआ। और दयानंद सरस्वती जो है आपको सत्यार्थ प्रकाश के संस्थापक हैं। उसके अलावा वेदों की ओर लौटो, फिर आर्य आर्य समाज, और आर्य समाज का आ, क्या बोलते हैं गठन कब हुआ था? तो 1875 को, 1875, ठीक है। तो ये भी बात जो है आप याद रखेंगे।
नेक्स्ट है आपको सिक्स। देखिए सिक्स क्या कहता है कि हाल ही में बाल उत्पीड़न क्षमा घोटाले में किस देश के राष्ट्रपति कैटालिना नोवाक ने इस्तीफा दिया है? यानी कौन सा देश के राष्ट्रपति जो हैं आपको बाल उत्पीड़न क्षमा घोटाले में जो है आपको उनको राष्ट्रपति से इस्तीफा देना पड़ा। तो इसका जो आंसर होगा आपको क्या होगा? हंगरी, ठीक है, क्या होगा? हंगरी, ठीक है। और हंगरी की राजधानी कहाँ है? तो बुडापेस्ट। हंगरी की राजधानी है आपको बुडापेस्ट, याद रखना है, ठीक है। अब उसके बाद है आपको सेवन। सेवन क्या कहता है कि हाल ही में प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत कितने यूनिट बिजली मुफ्त जो है आपको होगा, कितना यूनिट होगा? तो देखिए इसका ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन क्या है? 400, 500, 300, 200। तो देखिए इसका जो आंसर होगा आपको 300 यूनिट। क्या होगा? 300 यूनिट। यानी प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत कितने यूनिट की बिजली को मुफ्त होगा? तो आपको 300 यूनिट याद रखना है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात कर लेंगे तो 2014 में आपको जन धन योजना आया था। कौन सा योजना? जन धन योजना। जन धन योजना कितना तारीख को था? तो 28 अगस्त 2014। ये जो है एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है ना, तो ये आप याद रखेंगे। उसके अलावा और भी योजना है आपको बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो ये जो है आपको बाईस जनवरी, बाईस जनवरी 2015 को आया था। कौन सा? तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ठीक है, यानी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 22 जनवरी 2015, जनधन योजना 28 अगस्त दो हज़ार चौबीस, सॉरी दो हज़ार चौबीस नहीं, दो हज़ार चौदह, दो हज़ार चौदह, ठीक है। उसके अलावा आपको उज्ज्वला योजना जो है 1 मई 1916 को, उज्ज्वला योजना कितना तारीख को? 1 मई 2016, 1 मई 2016 को, ठीक है। उसके अलावा पीएम विश्वकर्मा योजना, पीएम विश्वकर्मा योजना जो है ये आपको 17 सितंबर 2023 याद रखना है। 17 सितंबर 2023 आपको याद रखना है। ये, ये जो चार योजना है ये आपको इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में पूछ देता है, ठीक है, तो आप याद रखेंगे। जनधन योजना कितना, कब, कब लॉन्च हुआ था? तो 28 अगस्त 2014 को, ठीक है। और 22 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और 1 मई 2016 को उज्ज्वला योजना, और पीएम विश्वकर्मा योजना 17 सितंबर 2023 को, ठीक है। नेक्स्ट है आपको एट। एट क्या कहता है कि हाल ही में अहलान मोदी कार्यक्रम का आयोजन कहाँ हुआ है? यानी अहलान मोदी कार्यक्रम का आयोजन जो है आपको कौन सा देश में हुआ है? तो इसका जो आंसर होगा आपको संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई। क्या होगा आंसर? यूएई होगा, ठीक है, यूएई।
अब उसके बाद है आपको नाइन। नाइन क्या कहता है? नाइन है आपको कि हाल ही में स्वास्थ्य परियोजना जो है किसने शुरुआत किया? स्वास्थ्य परियोजना यानी कौन सा आईआईटी शुरुआत किया है? तो इसका जो आंसर होगा आईआईटी गुवाहाटी। क्या होगा? स्वास्थ्य परियोजना कौन शुरू किया है? तो आईआईटी गुवाहाटी किया है। ये आपको वीवीआई प्रश्न है, ये वीवीआई लगा लेंगे, ठीक है। अब उसके बाद है आपको टेन। टेन क्या कहता है कि हाल ही में चेन्नई ओपन टेनिस टूर्नामेंट एकल खिताब जो है किसने जीता है? यानी कौन सा खिलाड़ी जो है आपको चेन्नई ओपन टेनिस टूर्नामेंट का एकल खिताब जीता है? तो इसका आंसर होगा सुमित नांगल। क्या होगा? सुमित नांगल इसका आंसर होगा। अब उसके बाद है आपको ग्यारह। ग्यारह क्या है? ग्यारह है हाल ही में कौन दक्षिणी रेलवे की पहली ट्रांस वुमेन टीटीई नियुक्त हुआ है? यानी कौन है जो दक्षिणी रेलवे की पहली ट्रांस वुमेन टीटीई नियुक्त हुआ है? तो इसका आंसर जो होगा आपको होगा सिंधु गणपति। क्या होगा आंसर? सिंधु जो है गणपति, ठीक है, सिंधु गणपति। नेक्स्ट है आपको बारह। बारह क्या है? बारह है आपको कि हाल ही में श्रीलंका और किस देश ने यूपीआई सर्विस को वर्चुअली लॉन्च किया है? यानी श्रीलंका के अलावा और कौन सा देश जो है आपको यूपीआई सर्विस को वर्चुअली जो है आपको लॉन्च किया है? तो इसका आंसर होगा मॉरिशस। क्या होगा? मॉरिशस इसका आंसर होगा। यानी श्रीलंका के साथ कौन सा देश है जो आपको यूपीआई लॉन्च किया है? तो मॉरिशस। और सबसे पहले जो है आपको फ्रांस किया था, यूरोप का देश है फ्रांस, जो आपको है यूपीआई, यूपीआई के थ्रू आपको पेमेंट करना स्टार्ट किया है, ठीक है। तो ये भी बात आप याद रखेंगे। सबसे पहले देश कौन सा है? तो फ्रांस है। और सेकंड थर्ड में कौन सा है? तो श्रीलंका और मॉरिशस। नेक्स्ट है आपको थर्टीन। थर्टीन कहता है हाल ही में दोहरा शतक लगाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? देखिए ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है ईशान किशन, शुभमन गिल, पथुम निशंका या कुशल मेंडिस। तो दोहरा शतक लगाने वाले जो खिलाड़ी बने हैं आपको पथुम निशंका, ये आपको श्रीलंका के प्लेयर हैं। कहाँ के प्लेयर हैं? तो श्रीलंका के प्लेयर हैं जिन्होंने हाल ही में 200 रन आपको यानी दोहरा शतक आपको बनाए हैं, ठीक है। उसके अलावा जैसे बात करें इससे पहले आपको सचिन तेंदुलकर, फिर उसके बाद वीरेंद्र सहवाग, फिर उसके बाद रोहित शर्मा, उसके बाद फिर सुमन ईशान किशन, फिर उसके बाद शुभमन गिल। तो ये सब जो प्लेयर हैं दोहरा शतक लगाने में प्लेयर हैं, इंडियन प्लेयर हैं। और श्रीलंका के पहले खिलाड़ी बने हैं जो आपको दोहरा शतक लगाए हैं, ठीक है, दोहरा शतक लगाए हैं। तो ये बात जो है आपको इम्पोर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट है आपको फोर्टीन। फोर्टीन क्या कहता है कि हाल ही में तेल रिसाव के कारण देखिए इसमें अगर हम श्रीलंका में अगर हम बात कर लेंगे तो श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? तो श्रीलंका के जो राष्ट्रपति हैं रानिल विक्रमसिंघे, ठीक है, रानिल विक्रमसिंघे राष्ट्रपति हैं और दिनेश गुणवर्धन आपको याद रखना है प्रधानमंत्री। और श्रीलंका के दो राजधानी, एक है आपको कोलंबो, एक है आपको श्री जयवर्धनापुरा कोटे। तो ये भी बात जो है आप याद रखेंगे। अब भारत को श्रीलंका से कौन अलग करता है? तो पाक स्ट्रेट या पाक जल मरुबंध जो है आपको अलग करता है। नेक्स्ट है आपको फोर्टीन। फोर्टीन क्या है कि हाल ही में तेल रिसाव के कारण राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया, यानी कहाँ किया गया है तेल रिसाव के कारण राष्ट्रीय आपातकाल? टोबैगो, त्रिनाद, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ए और बी दोनों, ए और बी दोनों में आपको तेल रिसाव के कारण राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया है। कहाँ कहाँ? टोबैगो में और त्रिनिदाद में, ठीक है। ये भी आपको वीवीआई प्रश्न है, ठीक है, ये भी आपको वीवीआई है, ये प्रश्न भी आपको एग्जाम में पूछ सकता है। नेक्स्ट है आपको फिफ्टीन। फिफ्टीन क्या है? फिफ्टीन है आपको कि हाल ही में छत्तीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला कहाँ आयोजित किया जा रहा है? यानी छत्तीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला, मेला जो है आपको कहाँ आयोजित किया जाएगा? हैदराबाद, नई दिल्ली, मुंबई, चंडीगढ़। तो पंद्रह का क्या होगा आंसर? पंद्रह का होगा हैदराबाद, ठीक है। क्या होगा? पंद्रह का हैदराबाद होगा, ठीक है। यानी हैदराबाद में छत्तीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेले आपको आयोजित किया जा रहा है। नेक्स्ट है आपको सिक्सटीन। सिक्सटीन क्या है कि हाल ही में किस राज्य में गुप्तेश्वर वन को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया? यानी कौन सा राज्य को गुप्तेश्वर वन जो है आपको उसको जैव विविधता आपको विरासत स्थल घोषित किया गया है? तो इसका जो आंसर होगा आपको उड़ीसा याद रखना है। क्या? उड़ीसा। और उड़ीसा में अगर हम बात करेंगे तो उड़ीसा के राजधानी आपको भुवनेश्वर है, ठीक है। और नवीन पटनायक जी क्या हैं? आपको मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। नवीन पटनायक जी क्या हैं? उड़ीसा के मुख्यमंत्री, ये आपको याद रखना है। उसके अलावा एक अप्रैल 1936 को इसका गठन हुआ, एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा का गठन हुआ, ठीक है। और नवीन पटनायक मुख्यमंत्री हैं। रघुवर दास याद रखना है, जो कि पहले कहाँ के थे? आपको झारखंड के, अभी कहाँ के बने हैं? तो आपको उड़ीसा के रघुवर दास। उसके अलावा और भी चेंज हुआ है, जैसे त्रिपुरा का राज्यपाल चेंज हुआ है, इंद्रसेना रेड्डी नल्लू जी बने हैं, ठीक है। उसके अलावा मुख्यमंत्री भी चेंज हुआ है, तेलंगाना का कौन बने हैं? तो रेवंत रेड्डी, राजस्थान का भजन लाल शर्मा, छत्तीसगढ़ का विष्णु देव साय और मध्य प्रदेश का मोहन यादव, और लाल दुहोमा जो है आपको मिजोरम का, ठीक है। तो ये सब जो है आपको चीफ मिनिस्टर और राज्यपाल चेंज हुए हैं, तो ये सबको भी आप याद रखेंगे। उसके अलावा बिहार में आपको उप मुख्यमंत्री चेंज हुए हैं कौन, तो सम्राट चौधरी हैं, उसके बाद विजय सिन्हा है, ये दो, ये दोनों को आपको उप मुख्यमंत्री जो है आपको बनाया गया है, ठीक है। और झारखंड में भी सीएम चेंज, सीएम चेंज हुआ है, उनका नाम क्या है, चंपई सोरेन, ठीक है, चंपई सोरेन। पहले कौन थे, हेमंत सोरेन थे, अब कौन बने हैं, चंपई सोरेन। तो जो है आपको मुख्यमंत्री और राज्यपाल जहाँ जहाँ चेंज हुआ है ये सभी को जो है आपको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि जहाँ पे चेंज होता है मुख्यमंत्री और राज्यपाल वो एग्जाम में पूछने का संभावना ज़्यादा होता है, तो आपको ये सभी बात को है आपको याद रखना है, ठीक है। उसके अलावा और भी अगर हम उड़ीसा में बात करेंगे तो यहाँ पे 21 लोकसभा सीट है, 10 आपको राज्यसभा सीट है, ठीक है, 10 क्या है, राज्यसभा सीट है, और एक सौ सैंतालीस याद रखना है यहाँ पे विधानसभा सीट है, एक सौ सैंतालीस क्या है, विधानसभा सीट, ठीक है। उसके अलावा और भी उड़ीसा में अगर हम बात करें तो उड़ीसा के रायगढ़ शॉल को जीआई टैग मिला, ठीक है, उड़ीसा के रायगढ़ शॉल को। उसके अलावा रेड आंट चटनी को जीआई टैग मिला है। और भुवनेश्वर में ही आपको बारामुंडा आईएसबीडी का नाम जो है बदलकर किसके नाम पे रखा गया है, तो बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर जी के नाम पे आपको रखा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपको सेवनटीन, सेवनटीन क्या है कि हाल ही में किस देश के मैराथन धावक कैल्विन किप्टन का निधन हुआ, यानी कहाँ के थे जिनका निधन हुआ है, मैराथन धावक थे, ठीक है। तो वो जो थे आपको केन्या, केन्या के थे मैराथन धावक कैल्विन किप्टन, ठीक है, इनका हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट है आपको एटीन, एटीन क्या है, एटीन है आपको कि हाल ही में कौन दुनिया की पहली एयर टैक्सी सेवा जो है शुरू करेगा, यानी दुनिया की पहली एयर टैक्सी सेवा जो है कौन सा शहर देश जो है शुरू करेगा, तो वो है आपको दुबई, ठीक है, कौन है, दुबई, दुबई, ठीक है, ये भी आपको इम्पोर्टेंट प्रश्न है, बीबीआई है। नेक्स्ट है आपको उन्नीस, उन्नीस क्या कहता है कि हाल ही में किस राज्य की विधानसभा में सिगरेट और अन्य तंबाकू उत्पाद संशोधन विधेयक 2024 जो है आपको पारित हुआ है, तो इसका आंसर होगा तेलंगाना। क्या होगा, तेलंगाना। और तेलंगाना का गठन 2 जून 2014 को हुआ, किससे अलग होकर, तो आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना। किससे अलग होकर बना, तो ये जो है आपको तेलंगाना 2 जून 2014 को राज्य बना, किससे अलग होकर, तो आंध्र प्रदेश से, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है। उसके अलावा अभी आपको बताएं कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन बने हैं, तो रेवंत रेड्डी, और राज्यपाल कौन है, तो डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन जी हैं, ठीक है। डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन जी क्या हैं, तो आपको राज्यपाल हैं। उसके अलावा और भी अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो 17 लोकसभा सीट है, 7 आपको राज्यसभा सीट है, और 119 याद रखना यहाँ पे विधानसभा सीट है, ठीक है। और यहाँ पे विधान परिषद भी है जो आपको 40 है, 40 क्या है, विधान परिषद है, 119 आपको विधानसभा है, ठीक है। तो इतना बात आपको तेलंगाना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट है आपको 20, यानी आज का लास्ट प्रश्न, यानी दो दिन का करंट अफेयर 14 फरवरी और 15 फरवरी, ये दो दिन का करंट अफेयर का आज क्या है, लास्ट प्रश्न है, ठीक है। वो प्रश्न है कि हाल ही में मोदी किस देश की तीन दिवसीय यात्रा पर गए हैं, यानी मोदी, नरेंद्र मोदी जी कौन सा देश के तीन दिवसीय यात्रा पर गए हैं, तो यूएई और कतर दोनों होगा, यूएई और कतर, ए और बी इसमें दोनों होगा, ठीक है। अब यह जो प्रश्न है आपको होमवर्क है, इस प्रश्न का क्या करना है, तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर आपको बताना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर बताना है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। आपको क्लास पसंद आया होगा तो क्लास वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पर पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।